हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है ममता। छन्ना आंगन से आई थाली गिरने की आवाज़। बहू अमिता दौड़ती हुई आंगन में पहुंची। क्या हुआ अम्मा, थाली का गिरा दी? बमुश्किल शब्द निकले अमिता के मुख से। न जाने कौन घड़ी में तू निकम्मी हमारे गले पड़ गई। अरे चार आदमी का खाना बनाने में भी मौत आती है तुझे। जूठी थाली में ही खाना निकाल लाई मेरा। गायत्री देवी ने मुंह से शोले बरसाते हुए जवाब। गुस्से से उनका शरीर कांप रहा था। आवाज़ में इतना गरज कि नई नवेली बहू अमिता की रुलाई फूट पड़ी। रुंधे गले से ही उसने क्षमा याचना की, गलती हो गई अम्मा, साफ ना हुई होगी थाली सही से, आगे से ऐसा ना होगा अम्मा। अपनी थाली उठा और चलती बन यहाँ से, मेरे गुस्से का इम्तिहान ना ले। अम्मा फिर गरजी। अमिता ने सुबकते हुए थाली उठाई और रसोई घर की ओर चल दी। इधर अम्मा गायत्री देवी लगी रगड़ रगड़ कर नहाने। न जाने किसका जूठन खिला दिया मुझे, अपवित्र कर दिया निकम्मी ने। अम्मा बड़बड़ाती जा रही थी। दो चार दिन बीते तो अम्मा कुछ सामान्य हो गईं, लेकिन बहू अमिता को अम्मा का यह व्यवहार खटक गया था। अम्मा जी यानी गायत्री देवी बड़े ही रौबीले व्यक्तित्व की महिला हैं। उनकी कड़कती आवाज़ से गांव भर में लोग घबराते हैं। हंसते मुस्कुराते कम ही दिखाई देती हैं। खेत खलिहान जमीन जायदाद किसी बात की कोई कमी नहीं है। उनके दो बेटे विजय और राजीव हैं। बड़े बेटे विजय की अभी कुछ दिन पहले ही शादी हुई है। अमिता अम्मा जी की नई नवेली दुल्हन एक परिवार से है, इसलिए अम्मा हमेशा ही उसको दबाकर रखने की कोशिश करती हैं। बड़ा बेटा तो मानो माँ की परछाई है। माँ कहे दिन तो दिन, कह दे रात तो रात। पत्नी को प्रेम और सम्मान देना तो उसने सीखा ही नहीं है। बात बात पर ताने देना, मायके छोड़ देने की धमकी देना या यूं कहें बिना कुछ सोचे पत्नी को किसी के भी सामने लताड़ देना उसके लिए बेहद सामान्य सी बात। इतने अपमान और जिल्लत सहन करके भी अमिता अपने पति को ही अपना सर्वस्व समझती थी। अम्मा की सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ती थी। अठारह बरस की अमिता अपनी माँ की इकलौती संतान थी। गरीबी और मुफलिसी ने उसे पत्थर की तरह मजबूत बना दिया था। कमर तोड़ मेहनत और ऐसे छोटे मोटे प्रहार जिससे आम लड़कियों का स्वाभिमान चूर चूर हो जाया करता है, अमिता बिना माथे पर सिकन लाए सह जाती थी। ऊपर वाले ने भी फुर्सत से गढ़ा था उसे। गुलाबी रंगत, लंबे घुंघराले बाल। पतली कमर और ऊंचा लंबा कद। अम्मा ने एक नज़र में उसे अपने विजय के लिए पसंद कर लिया था। यूं तो अम्मा का कड़क स्वभाव है, मैं समझ रही हूँ, लेकिन जरा बात पर अन्न का अपमान, आज कुछ ज़्यादा ही अजीब बर्ताव किया अम्मा ने। अमिता अपने पति को बता रही थी, देख तू ज़्यादा दिमाग मत चला और आइंदा कोई शिकायत नहीं मिलनी चाहिए तेरी। एक बात की गांठ बांध ले, अम्मा को जूठन से सख्त चिढ़ है। ध्यान रहे उनको किसी की पहनी उतरन और जूठन तनिक ना छूने पाए। अगर छुई तो तू जाने और अम्मा जाने, मैं तो उठा के तेरे बाप के पास पटक आऊंगा। त्योरियां चढ़ाते हुए विजय ने अमिता को फटकार लगा दी। बाप के घर पटक देने की बात से अमिता थोड़ी असहज हो गई थी। कौन सा सगा बाप था उसका, सौतेला बाप, वो भी पूरा कसाई। जरा भी भनक लगी कि ससुराल में कुछ ऊपर नीचे हुआ है, उसके साथ साथ उसकी माँ की भी जिंदगी नरक बना देगा वो। अरे माई ने भी कौन जन्म की सजा भुगती, उस नशेड़ी से ब्याह करके सारा जीवन रोकर ही काटा। दो रोटी खाने के लिए दिन भर खेत में मजदूरी करती।
उस पर भी घर आकर बाप से गाली सुनती। अनायास ही उसकी आँखों के कोर भीगने लगे। अगले ही पल खुद को संयत करते हुए वो घर के कामकाज में लग गई। इस घटना के बाद अमिता थोड़ी सावधान रहने लगी। उसे समझ में आ गया था कि विजय माँ के ही कहने में चलेगा। ले देकर बस घर में एक देवर ही था जो उससे कुछ इज्जत और प्यार से बात करता। वो भी लल्ला जी लल्ला जी कह उसकी सभी फरमाइश पूरी करती। विजय को शहर में गाड़ी चलाने का काम मिल गया था। हफ्ते में एक ही दिन वो घर आता। बाकी दिन अम्मा और अमिता ही अकेले रहती। राजीव के होते अम्मा को कोई डर भी नहीं था। छह फुट का बांका नौजवान था राजीव। भाई की अनुपस्थिति में घर, खेत, जमीन सबका ख्याल रखता। रात में जब घर लौटता तो अम्मा लाड़ से उसका सिर सहलाती, फिर अपने कमरे में जाकर सोती। अमिता अपने कमरे में खड़ी माँ बेटे का प्यार देखकर भाव विभोर हुई जाती। आखिरी बार उसने कब माँ का प्रेम भरा स्पर्श महसूस किया था, उसे याद ही नहीं था। पहले पिता ने गर्भवती माँ को छोड़ दूसरी शादी कर ली थी। कितने ही साल तो माँ ने समाज में नाक रगड़ रगड़ कर सबको अपनी पवित्रता साबित करने में बिता दी। पुरुषों के इस समाज में किसी स्त्री को अगर पुरुष छोड़ दे तो समाज स्त्री में ही खोट ढूंढना प्रारंभ कर देता है। सत्रह बरस की कच्ची उम्र में शादी, तलाक और बिना पति के कोख में एक बच्चा लिए उसने दर दर की ठोकरें खाई। मर्दों की अच्छी बुरी नज़रों का सामना किया। वो भीतर से टूट रही थी। ऐसे में एक आदमी ने उसे सहारा दिया, ब्याह करके अपने घर ले गया। उसने फिर से जीने की कोशिश की ही थी कि एक बार फिर सच्चाई ने अपना रूप दिखाना शुरू कर दिया। माँ का ये नया पति हर रोज मारपीट करता और दिन चढ़ते ही बोतल खोलकर बैठ जाता। जब अपना पेट पालने के लिए वो मजदूरी करने लगी तो उसकी मेहनत की कमाई वो छीनकर दारू में उड़ा देता। उसने कब का मुस्कुराना छोड़ दिया था। शायद उसे अब कोई आस ही नहीं जीवन से। अमिता की शादी तय करते समय भी माँ बिल्कुल संवेदनहीन खड़ी थी। उसने कोई विरोध भी नहीं किया था, न ही खुशी जाहिर की थी। जिंदा लाश बनकर जीती रहीं। माँ अब सुख दुख का एहसास भूल चुकी हैं। उसका हृदय खाली हो चुका है, जिसने ना प्रेम है ना नफरत। अमिता ऐसे बिना ममता की छाँव के बड़ी हुई है, इसलिए माँ बेटे का प्रेम देख अक्सर अमिता भावनाओं में बह जाती। भाई के कमरे में अकेली सोती। जवान खूबसूरत भाभी को देख राजीव की नीयत बदलने लगी थी। रात बेरात वो अमिता को किसी न किसी बहाने से बुलाता और काम पकड़ा देता। अमिता भी लल्ला जी के काम में कभी इनकार नहीं करती। पूरी तन्मयता से वो काम में जुट जाती। उधर राजीव बदनीयत से उसे घूरता रहता। दिन भर सीधे पल्ले की भारी भरकम साड़ी और सर पर पल्लू ओढ़े रहने वाली अमिता रात में हल्की जॉर्जेट की साड़ी पहन लेती। उस पर भी उसका बेफिक्री से उड़ता आंचल, खुले बाल जिसकी लटें उड़ उड़कर अमिता के चेहरे को चूमती रहती, राजीव के दिल में हलचल पैदा कर देती थी। अम्मा को राजीव का यूँ अमिता से बोलना बतलाना बुरा न लगता था। न ही उन्होंने कभी अमिता को बिना घूंघट करे राजीव से बात करने को मना किया था।
राजीव के हंसी मजाक को भी वो उसका बचपना समझकर नजरअंदाज कर देती थी। अमिता के मन में कोई खोट न था, वो तो बस बोल की प्यासी थी जो उसने अपने जीवन में कभी सुने ही नहीं थे। पहले बाप और फिर पति भी गर्म मिजाज मिल गया था। किस्मत में अगले पल क्या होने वाला था, इसका अंदाजा नहीं था अमिता को। समय बीत रहा था। राजीव की गिद्ध दृष्टि भी अमिता पर बढ़ती जा रही थी। एक दिन खबर मिली कि अम्मा की खास सहेली पुष्पा की हालत गंभीर है। रात का समय था। अम्मा की बेचैनी देख राजीव ने कहा, काहे चिंता करती हैं अम्मा, मैं तुझे अभी मौसी के यहाँ पहुँचाए देता हूँ। आधी रात ही अम्मा राजीव के लिए निकल पड़ी। पुष्पा के घर पहुँचकर अम्मा ने राजीव को वापस घर लौटने को कहा, बहू को घर में अकेले नहीं छोड़ सकते, तू अभी घर के लिए निकल, यहाँ की खबर मैं टेलीफोन पर दे दूंगी। राजीव देर रात को घर पहुँचा। देखा तो अमिता को अपना ही इंतजार करते पाया। मौसी ठीक तो है ना लल्ला जी? चिंता के मारे नींद ही नहीं आ रही थी, अमिता ने कहा। ठीक क्या, उनका आखिरी वक्त समझो। ओह भाभी, एक कप चाय बना दोगी? थकान बहुत हो गई है। अभी लाई। आंचल समेटती अमिता रसोई की ओर बढ़ गई। पानी चढ़ाया ही था कि अमिता को अपने पीछे एक साया सा लहराता दिखाई दिया। पलट कर देखा तो राजीव उसके बिल्कुल नजदीक खड़ा था। वासना से भरी नजर उसने अमिता पर डाली। अमिता एक पल को असहज हो गई। दिमाग ने चेताना चाहा, लेकिन दिल ने मानने से इनकार कर दिया। नहीं नहीं। लल्ला जी ऐसी नज़र से कभी नहीं देख सकते। कप राजीव को थमाकर वो अपने कमरे में चली। पीछे पीछे फिर से वही पदचाप सुनाई पड़ने लगे। अगले ही पल राजीव उसके ठीक सामने खड़ा था। इतनी रात को मेरे कमरे में लल्ला जी कुछ चाहिए क्या? तुम्हारा लल्ला नहीं हूँ मैं। राजीव भी बुला सकती हो। हाँ चाहिए तो, लेकिन तुम समझती कहाँ हो मेरी ज़रूरत। राजीव कुटिलता से मुस्कुराया। अमिता पर घड़ों पानी गिर गया मानो। इतना दुस्साहस। भूल रहे हो, तुम्हारे बड़े भाई की पत्नी हूँ। अभी निकलो यहाँ से, नहीं तो अम्मा जी को सब बता दूंगी। गुस्से में चीख पड़ी थी अमिता। अच्छा, और तुम्हें लगता है अम्मा तुम्हारी बात सुनेंगी? एक मिनट में निकाल बाहर करेंगी तुम्हें, झूठी मक्कार बताकर। फिर बताती रहना अपने शराबी बाप को अपनी आप बीती। वो ढीठता से मुस्कुराया। चुपचाप मेरी बात मान लो, किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, आप जाइए यहाँ से। अमिता गिड़गिड़ाई। मतलब तुम प्यार से नहीं मानोगी? एक ही झटके में उसने अमिता को बिस्तर पर गिरा दिया। ये पाप है, छोड़ दो मुझे। अम्मा जी, अम्मा जी, कोई बचाओ। अमिता विलाप कर रही थी। खट से दरवाज़ा खुला। देखा तो सामने अम्मा खड़ी थीं। कमरे में रोती बिलखती बहू। राजीव। अम्मा गरजी। अम्मा मेरी कोई गलती ना है, ये अमिता ही बहला फुसला कर। राजीव ने कहानी बनानी शुरू की। उसे पूरा यकीन था अम्मा अपने लाडले बेटे की बात को टाल ही नहीं सकती। उधर अम्मा जड़ हुई खड़ी थीं। आंखों के आगे अंधियारा छाने लगा। कुछ होश संभाला तो पच्चीस बरस पहले की घटना एक के बाद एक आंखों के आगे घूमने लगी। मुझे माफ़ कर दो माई, मेरी कोई गलती नहीं है। तो विजय के बापू के अलावा कभी किसी मर्द को आंख उठाकर भी ना देखा। ये राजेश खुद मेरे कमरे में घुसा चला आया, मेरे साथ जोर जबरदस्ती की। इसमें मेरा क्या कसूर बताओ? आप ही कुछ बोलो ना विजय के बापू। गायत्री ने पति की ओर उम्मीद भरी निगाहों से। अरे तू तो है ही कुलच्छनी, तूने ही लटके झटके दिखाए होंगे।
ऐसे कोई आदमी बिना बात किसी औरत से ज़बरदस्ती नहीं करता। ये राजेश तो बोल रहा है कि अक्सर आता है तेरे कमरे में, तू ही बुलाती है। बोल उल्टा, कब से चल रहा है सब, भगवान जाने पेट में ये बच्चा भी किसका लिए घूम रही है। ऐसा मत कहो विजय के बापू, मेरा भरोसा करो। माई आप तो औरत हैं, समझती हो सब, ऐसे अन्याय ना करो मेरे साथ। मैंने कभी इसको ना बुलाया, ये पहली बार मेरे कमरे में घुसा है। आपके एक बेटे ने मेरे साथ दुराचार किया और दूसरा मेरे ही चरित्र पर उंगली उठा रहा है। तू सच बोले या झूठ, किसी की जूठन इस घर की लक्ष्मी नहीं बन सकती। तू एक जूठन है बस, इससे ज़्यादा तेरी कोई औकात नहीं यहाँ। कल सुबह होते ही इसे पूरे गांव में काला मुंह करके घुमाना, फिर उठाकर यहाँ से बाहर फेंकवा देना। पता तो चले इस कलंकनी को बदचलनी का क्या परिणाम होता है। सबने फैसला सुना दिया था। गायत्री रोती चिल्लाती, किसी ने उसकी एक ना सुनी। सारा कुनबा खड़ा उसे जूठन बुला रहा था। वो असहाय सी घुटनों में मुंह छिपाए नीचे बैठी थी। बड़े घर की बहू थी, गहनों की कोई कमी नहीं थी। कमरे में आकर उसने अपने सारे गहने एक पोटली में बांधे और विजय को गोद में उठाकर आधी रात ही वहां से भागकर भाई की मदद से सारा जेवर बेचकर दूर जमीन खरीदी और वहीं खेती बाड़ी करने लगी। अकेले ही विजय और अपने अजन्मे बच्चे के लिए सहारा बनी। दोनों को पाला पोसा। पति के होते हुए भी जीवन भर विधवा का जीवन बिताया। पति ससुराल मायका सब पीछे छूट गया था। अगर नहीं छूटा था तो वो था जूठन का दाग जो उसके दामन को कलंकित किए था। गलती न होने पर भी सारा जीवन खुद को ही दोषी समझ दंड देती रही थी गायत्री। आज भी जूठन देख उसे अपने कानों में वही जूठन वाली आवाज़ सुनाई देने लगती है और वो विचलित हो जाती है। अम्मा मेरी कोई गलती नहीं। बहू हाथ जोड़े खड़ी डर के मारे पैर कपकपा रहे थे। फैसला तो वो जान गई थी राजीव के पक्ष में ही होगा। मैं चार दिन पहले आई गरीब घर की अनाथ, कौन मेरी सुनेगा। यहाँ से निकाली जाऊंगी तो मेरे साथ ही माँ का जीवन भी खराब हो जाएगा। अमिता का मन अब खुद से ज़्यादा माँ के लिए व्यथित हो उठा। मैं यहाँ किसी कोने में पड़ी रहूंगी अम्मा, किसी से ना कहूंगी, मुझ अभागन पर तरस खाओ। अमिता बोलती चली जा रही थी। तू जूठन जूठन। बमुश्किल कुछ शब्द फूटे अम्मा के मुख से। पूरा साहस जुटा अम्मा फिर से बोली, तू जूठन नहीं है मेरी बिटिया, ये बेगैरत है। माँ समान बड़ी भाभी पर हाथ डालने की हिम्मत भी कैसे हुई तेरी। अभी इस घर से बाहर निकल जा। जो बहन बेटी की इज्जत ना कर सके वो घर तो क्या समाज में भी रहने लायक नहीं होता। मुझे क्या पता था मैं औलाद नहीं सांप पाल रही हूँ जो एक दिन घर की इज्जत को ही डस लेगा। गरीब की बेटी की इज्जत इतनी सस्ती नहीं होती कि कोई भी उसे अपने रुपये पैसों से खरीद सके। तुझे क्या लगा था मैं इस गरीब बिन बाप की लड़की को ही गलत समझूंगी। ये बाल सफ़ेद हुए मेरे, सही गलत में खूब फर्क समझ आता है। दफा हो जा यहाँ से। कभी अपनी शक्ल मत दिखाना, नहीं तो पुलिस में दे दूंगी। लेकिन अम्मा आप यहाँ कैसे? बहू ने सवाल किया। न जाने क्यों मुझे घबराहट हो रही थी। मेरा दिल नहीं माना तो पुष्पा का भांजा चंदू मुझे वापस छोड़ गया। आज अनर्थ हो जाता अगर मैं समय से ना पहुंचती। कैसे तुझसे नजर मिलाती। तू मेरे बेटे की अमानत है, घर की लक्ष्मी है। लक्ष्मी तो सदा ही पूजनीय होती है। किसी की गंदे नियत या गंदे हाथों से छू लेने भर से वो अपवित्र नहीं हो जाती।
जूठन नहीं हो जाती। इस हादसे ने मेरे मन में छिपे वो जूठन के दाग से मुझे मुक्ति दे दी। कोई कुत्ता अगर पागल होकर काटने लगे तो उसे ही गोली मारी जाती है, खुद खुदकुशी नहीं की जा सकती। इससे पहले कि कोई महिला इन कुत्तों से डरकर खुदकुशी करे, इनको चुन चुनकर गोली मार देनी चाहिए। आंसू आज सारे बांध तोड़ बह जाना चाहते थे। न जाने कितने बरस से इनको रोक कर रखा था गायत्री ने। राजीव कब का गांव छोड़कर भाग चुका था। इधर अमिता अम्मा के गले लगकर बरसों की अपनी ममता की प्यास बुझा रही थी। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।